लो एफ्रिवन स्वागता आप सभी का आपके यूट्यूब चैनल लॉजिक पाच शाला में आज का हम करेंट अफेस का सेशन करेंगे 15 सेप्टेमबर का जो भी इंपॉर्टन करेंट अफेस हैं उसको डिस्कस करेंगे साथी में देखें आप लोगों के लिए यहाँ पर क्वेशन दिये चाते हैं जो कि आप कॉमेंट करके उसका अंसल जरूर करें और हम रिवाइस भी करते हैं जो कि हमने कल पड़ा था तो चले फिर इसके साथ आज के इस क्लास को शुरू करते हैं बहुत अच्छे से मोटिवेशन कोड से एक चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों को किलियर करूँ बहुत सारे स्टुडेंट यह कंफ्यूज होते हैं कि इसका पीडियाफ कहां से मिलेगा देखिए पीडियाफ जो आप लोगों को मिलेगा वो मिलेगा टेलिग्राम से टेलिग्राम पर आपको जितनी भी वीडियो लॉजिक पार्चाला चानल पर आते हैं सभी की पीडियाफ यहाँ पर आपको फ्री में प्रोवाइड किये चाते हैं उस पे आप जाके उस चैनल को उस ग्रूप को जॉइन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप लोगों को डेली बेसेस पे सारी जो PDF से हैं वो प्रवाइट करी जाती हैं। तो चले फिर इसी के साथ शुरू करते हैं बहुत ही प्यारे से motivation code के साथ देखे क्या है। इससे अच्छा कुछ नहीं हो सकता अगर आपका जो करियर और आपका जो पैशन है वो एक साथ आजाए। कहते हैं ना जो काम दल से अच्छा लगता है अगर उसी काम में आप लोग करियर बनाऊगे तो बहुत जल्दे success भी मिलती हो और आपके एक तरीके से रहे सबसे अच्छी चीज होती है हमारे life में तो हमेशा अपनी dream को follow करें आप जो life में बनना चाहते हैं उसी चीज में अ कि जाता लंबी आप लोग को PPT ना मिले और आप लोग का असानी हो तो चलिए question के शुरुआत करते हैं पहला India and which country have launched the climate action and final mobilization dialogue तो भारत और कौन से देश ने जो dialogue है ना इसको शुरू किया है तो यहां पर answer हो जाएगा USA भारत और USA ने मिलकर इस dialogue के शुरुआत करी है देखो यह जो dialogue हुआ है इंडिया और USA के बीच में इससे क्या होगा इंडिया और USA के बीच में जो bilateral cooperation है मदब दूपक्षिय सही मजबूत बनेगा किस किस फिल्ड में climate को लेके environment को लेके ठीके अब इस dialogue में जब इंडिया पार्टिसिपेट करा तो इंडिया के तरफ से कोई ना कोई होंगे बिलकुल तो इंडिया के तरफ से union minister of environment forest and climate कौन है किसके बासे ministry भुपेंदर यातव और USA के special presidential envoy है Mr. John Kerry इन्हों ने यहाँ पर इसमें participate किया very important आप लोगों के लिए नाम बहुत ज़्यादा important होगा नाम क्या है भुपेंदर यातव अब हम बाले कर लेते हैं आज कुछ अमेरिका के बारे में चले घूमने चले थोड़ा सा अमेरिका चलो देखो अमेरिका की capital Washington DC तो हम सभी को पता है लेक Congress अमेरिका की जो सबसे longest river है वो है आपकी Missouri River हिंदी में भी इसको इस तरीके से लिखेंगे Missouri River ठीके अमेरिका अगर हम पूरे world में देखें तो largest country की position अगर हम area के according बात करें तो अमेरिका चौथे नमबर पर आता है सबसे बड़ा area Russia का है ठीके यहीं पे अगर हम population की बात करत है पहले नमबर पर population में इंडिया है और सौरी चाइना है सेकिंड नमबर पर इंडिया है और तीसरे नमबर पर आपका क्या आता है यूएस से आता है ठीके दोरों तरीके से ध्यान नको अमेरिका का जो tallest mountain है वो कौन सा है Rocky Mountain इसके बाद देको अमेरिका का पहला country कौन सी है जिसका written constitution है लिखावा लिकित समीधान है वो कौन सी है अमेरिका अच्छा इंडिया का जो समीधान है वो दिखिया अलग-अलग देशों से लिया गया है कुछ-कुछ चीज़ें जैसे कहीं से लिया कुछ रूस से कुछ कैनड़ा से कुछ USA से कुछ आस्टेलिया से तो यहा से लिये गए जुडिशियल रिवियो सुप्री मैसे ऑफ दी कॉंस्टिटूशन इलेक्टर प्रेजिडेंट बही राष्ट्रपति को चुनाव कैसे होगा इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिश्रे जुडिशियली पावर जो इतनी भी नियाइक पावर हो गई या और जो प्रो अगला दिखो क्या है कौनसी कंट्री है जिसको अभी हाली में सस्पेंट कर दिया है फ्रॉमदी 2022 में जो बीजिंग में विंटर ओलम्पिक होंगे वहां से किसके दोरा सस्पेंट किया गया है IOC यानि इंटरनाशनल ओलम्पिक कमीटी सो ये निलंबित कौनसे देश को अभी हाली में किया है तो आज से हो जाएगा नौर्थ कोरिया सो अब जो 2022 यानि अगले साल जो विंटर ओलम्पिक होंगे उसमें नौर्थ कोरिया पार्टिसिपेट नहीं करेगा ठीके IOC के जो इस टाइम पे अध्यक्ष है थॉमस बैक उन्होंने कहा है कि जो नौर्थ कोरिया है न वो IOC यानि इंटरनाशनल ओलम्पिक बॉड़ी का मदब जो पिछले ओलम्पिक से बकाया दान है उसको भी या पर उनका जब्त कर लिया जाएगा ठीके आप लोग ज्यान लखेंगे कंट्री कौन सी है नौर्थ कोरिया IOC का हेटकोर्टर है लोजन सुर्जलेंड में या प्रेजिडेंट ज्यान्रों को भी न्यूही बनी है थॉमस बैक 1894 में इसके स्थापना की गई थी तो क्लियर हो गया करेक्ट आंसर है नौर्थ कोरिया अगला कोशन देखे क्या है कौन से मिनिस्ट्री ने अनौंस किया है प्रधान मंत्री आदर्श ग्राम योजना को ये भी हाली में न्यूस में आई थी ये उशना इसलिए ये कोशन बना है किस मिनिस्ट्री ने इसको अनौंसमेंट के तो Ministry of Tribal Affairs अच्छा अब ये मिनिस्ट्री किसके पास है आप लोगों को ये भी तो पता होना चाहिए तो ये मिनिस्ट्री है किसके पास है अर्जुन मुंडा जी के पास है ठीक है या दोखोगे विल्कुल चलो जल शक्ती तो गजेंद शेंग सेखावा जी के पास है होम अफेर मिनिस्ट्री अमिश रहा जी के पास है तो यह आपको ध्यान रखें मिनिस्ट्री से कोशन बन जाता है static portion में तो देखो ये news में क्यों रहा था क्योंकि ये योशना है इसको start किया जाएगा 36,000 villages में और उन villages में योशना उन villages को इसमें priority दी जाएगी जहां पर tribal population लगबग 50% है पहले उन villages में इस योशना को शुरू किया जाएगा इस योशना का उदेश है ये है कि देश में रास के लिए यहाँ पर इस योशना की शुरूआत की गई है ठीक है clear हो गया आगे देखो अकला question है कौन सी company है जो कि पहली private company बन गई है जिसने एक agreement जो एक agreement में आई है किसके साथ इस रो के साथ तो इस रो के साथ आपचारिक रोप से समझोता करने वाली जो पहली private company है उ और अब इस रो के साथ एक agreement में आई है अब इसका मतलब क्या है देखो इस रो के sentence में जितनी भी facilities है या उसका access कर सकते हैं यहाँ पर multiple test जो होते हैं उसका lab उठा सकती हैं जितनी भी यहाँ पर इस रो के expertise हैं उनको avail कर सकती है और testing जो भी space launch vehicle systems है इन सभी के बारे में सभी क वो lab उठा सकते हैं तो यहाँ पर answer है sky route अब इस agreement को sign किस ने किया तो इस रो की तरफ से जो इस रो के scientific secretary है आर उमा मेश्रम इन्होंने और sky route एउरस्पेस के जो CEO है पवन चंदना चंदाना ठीक है इन्होंने यहाँ पर यह sign किया है इस रो के chairman है के शिवान है के शिवान है 1965-15 August इस रो के स्थापना की गई थी तो यह आपको ध्यान रखना है बढ़ते हैं अंगली question पर अगला question है सितंबर 2021 में कौन सा राज्य है जिसने millet mission के शिरुवात करी यानि बाजरा mission सो बाजरा mission के शिरुवात किसने के द्वारा करी गई है 36 गड़ के द्वारा करी गई है ठीक है तो 36 एकड़ पे हमने बाजरा लगा दिया है इसे भी आप ध्यान कर सकते हो छोटी मोटी हिंट आप ले सकते हो तिससे आपको ध्यान रहे अब 36 कर गए जो CM में भुपेश लगू अनाज फसले हैं जो किसान उगाती हैं उनको उनका उचित मूले प्रदान करना ये इसका उद्देश्य है और इस mission के तहत जो क्रॉप्स हैं जैसे कोडो हो गया कुटकी हो गया रागी हो गया इनके productivity मतलब इनके उत्पादन को बढ़ाना भी इस mission का उद्देश्य ह जो फॉक डांसेस हैं वो हैं गेडी, चंदेनी, सुवा, राउत, डांस ठीके इसके बाद अचकनमार और इंद्रावती ये बहुत ही important नेशनल पार्क है आपके चत्यसकर्ण में चत्यसकर्ण बनाता 26 हुआ स्टेट एक नवंबर 2000 को अच्छा 2000 को यहां पे एक और राज्य बनाता कौन सा उत्राखंड, ये भी आपको ध्यान रखना है ठीके, कापिटल और चत्यसकर्ण जो है वो नया राइपुर है जिसको अटल नगर कहते हैं, सीम है बुपेश पगिल और गवर्नर कौन है चत्यसकर्ण की अनसुईया उईकेस से गवर्नर और अव चत्यसकर्ण अगले कोशिन पर हम लोग बढ़ते हैं, अगला कोशिन देखें क्या है, विच स्टेट हास टॉप्ड अमंग ओल अधर स्टेट ऑफ द कंड्रेंट टम्स ऑफ इंस्टोलेशन ओफ ग्रेट सोलर पंप अंडरती प्रधान मंतरी, किसान, उर्चा, सुरक्षा एवं उत्थान महाभियान, देखो PM कुसम के तहत, कौनसे राज्य ने टॉप किया है, पूरी कंड्री में, सभी स्टेट में, किस चीज़ में इंस्टोलेशन, जितने सोलर पंप से उनके इंस्टोलेशन में, कौनसे राज्य ने यहाँ पर टॉप किया है, यह आप लोगों से पूचा है, तो आंसर इस दी हरियाना, हरियाना ने जो है, वो इसमें टॉप किया है, सबसे ज़ादा जो सोलर पंप से वो इंस्टोल करी है, अच्छा PM कुसम स्कीम के बात करते हैं, तो यह स्कीम 2019 में लाँच करी गे थी, इसका टार्गेट यह था कि 20 लाक जो सोलर पंप से उनको यहा 50% ही कॉस्ट पे करनी होगी, बाकी की जो 60% कॉस्ट है, वो आपकी जो स्टेट गवर्मेंट है, उनके द्वारा दी जाएगी, ठीक है, और इसकी जो कपैसिटी होगी, वो होगी 10 होर्स पावर की, तो इस तरीके से यह है PM कुसम स्कीम, अच्छा हरियाना में देखो, हरिया जहां पे आपको याद होगा कि महाभारत की लडाई होई थी, ये भी याद होगा, मिलेनियम सिटी किसे कहा जाता है गुरु ग्राम को, और हरियाना के चीज़ेस्टिस कौन है, रवी शंकर जा, ये आपको ध्यान रखना है, इसके बाद अगरा कोशन है देखे, सिविल मिनिस्टर जोती रादित्य सिंधिया, अबी कोशन तो यहीं से बन गया, सिविल अवियेशन मिनिस्टर वाला, चालिए, इन्हों ने अपनी तरह के पहली मेडिसन फ्रॉम दी स्काई परियोशना के शिरुवात करिये, बताना है कौनसी स्टेट से, तो आंसर हो जाएगा य क्योंकि आपको पता हैं कि ट्रेफिक तो आजकल बहुत सदा बढ़ता जा रहा है, उसी को मद्दे नज़र रखते हुए ऐसे एरियाज या ऐसे एरिया भी होते हैं जहां पर पहुंश पाना बहुत मुश्किल होता है, तो जो रिमोट एरियाज होते हैं, वहां पर ड्रॉन की मदद से जो वेक्सीन से या अन्य जो भी इसेंशल प्रोडक्ट है उनको पहुंचाना ही इसका उद्देश है, तो इस प्रोजेक्ट को 16 ग्रीन जोन में शुरू किया चाहेगा, उसका फिर डेटा को एनलाइज किया चाहेगा पुरे तीन महिने में और फिर देखा चाहे कौन से शेहर में तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे डेली, डेली में ये डिजिटल जनसंक्या गडी का उद्गाटन किया, अब उद्गाटन किस ने किया, तो हेल्थ एन फेमिली वेलफेर की जो यूनियन मिनिस्टर है, जो नाम है क्या है इनका यूनियन मिनिस्टर आफ और इस बुक को लिखा है डॉक्टर दिपांजली हलोई और डॉक्टर सुरेश शर्मानी, तो इसी दौरान इस बुक का भी आप लोग ने ध्यान रखें, अब फटाफट से कर लेते हैं शॉर्ट न्यूस, जो हमने शॉर्ट शॉर्ट न्यूस पढ़नी है, जादा डीटेल इसमीन की ज़रूत नहीं है, तो देखते हैं सबसे पहले देखो एक बुक है, बुक का नेम है Human Rights and Terrorism in India, ये बुक लिखी किसके द्वारा है, सुब्रेमन्यन स्वामी जी के द्वारा ये बुक लिखी गई है, आब इसको याद कैसे करेंगे, तो याद ऐसे करेंगे, देखो Human Rights, तो Human के पास राइट है कि वो Terrorism के खिलाफ आवाज उटा सकते हैं, और आवाज उटाने के लिए कोई टाइम दोड़ना चाहिए, कि हाँ इसे टाइम आवाज उटाएंगे, तो वो आवाज सुबह से ही उटा सकते हैं, कि सुबह से ही आप, क्याता है ता, मॉर्निंग मे भी इनोंने लिखी, सेकंड बुक है, रिसेट, रिगेनिंग इंडियास एकोनॉमिक लिगिसी, तीसरी बुक का नाम है, सुनिया गांधी, हर लाइफ, हर लाइस, हर मैनिपुलेशन, ये तीन बुक, अधर इंपॉर्टेंट बुक हैं, जो कि सुबह सुबह स्वामी जी के द इनरची, अर्यूर्ड लाइफ, दिमयमोयर, बीर, सांगवी, बेटल फील्ड जो लिखी है, वो विश्राम बेद करने लिखी है, और अर्थ स्पीनर लिखी है, अनुराधा रॉई, तो इस तरीके से देखो, आप बार बार चीज़ों को जब आप पढ़ेंगे, तो इस एट किया, फुल फॉर्म देख सकते हो, आप इंटरनाशनल क्रॉप रिसर्च इंस्टिटूट फॉर दिस सेमी एरिड ट्रॉपिक्स, अब इन्हें ये वोट क्यो मिला है, देखो इनोंने अभी हाली में, जो सब सहारा एफ्रिका है, वहाँ पे फूर्ड सिक्योरिटी म अभी इनका हाली में निधन हुआ, तो एक्जाम में पूछ सकते हैं कि जो ओसकर फंडेंडेस से इनका संबंध किसे है, इनका संबंध पॉलिटीशन है, ये सीनर कॉंग्रेस लीडर रहे थी, इनोंने यूनियन मिनिस्टर काबिनेट, मिनिस्टर फॉर ट्रांस्पोर्ट की तरह संबंध किया है, इनों के पास रोड और हाईवेज मिनिस्टरी भी रही, लेबर एम्प्लोइमेंट मिनिस्टरी भी रही, और जब मनमोहन सिंग जी का जो कारेकाल चल रहा था, उस तरह जो है इनोंने ये मिनिस्टरी संबहली है, और इनका अभी हाली में निधन हुआ इसके बाद है जस्टिस वेनु गुपाल इन्हें अभी हाली में अपॉइंट किया गया है as a acting chairperson of Neklet Neklet यानि National Company Law Appellate Tribunal इसके अभी हाली में ये acting chairperson बने है नाम क्या है इनका वेनु गुपाल ठीके बिल्कुल याद हो गया वेनु गुपाल चलिए हिंदी दिवस, भाई हिंदी दिवस celibate हुआ था कल 14 September को और हिंदी जो हमारी official language है इंडिया की उसके popularity के लिए हाप उसके popularity को चिन्नित करने के लिए दिन मनाती है हिंदी को देखो adopt किया गया था under article 343 of the Indian constitution पहली बार जो हिंदी डे मनाये गया 14 September 1953 को हिंदी दिवस के रूप में मनाने की गोश्रा किसने करी पनिजवाला नहरुजी के दौरा करी गई और हिंदी जो है वो चौथी most spoken language है मतब सबसे ज़ादा बोलने वाली language में हिंदी आती है चौथे नंबर पर अच्छा हिंदी चौथे नंबर पर आती है आप लोग मुझे comment करके जल्दी से बताओ कि पहली language पहले नंबर पर कौन से language है जो कि सबसे ज़ादा बोले जाती है पूरे विश में International Teachers Day और International Day of Charity 5th of September को International Day of Clean Air for Blue Skies ये 7 सितंबर को मनाती है Food Processing Week आता है 6-12 सितंबर International Literacy Day 8 सितंबर International Day to Protect Education from Attack 9 सितंबर मनाती है Suicide Prevention Day ये मनाया गया है 10 सितंबर को और Union Nation Day for South-South Corporation ये मनाया गया 12 सितंबर को तो इस तरीके से हम लोग 12 रिवाइस करेंगे तो चीज़ें याद हो जाएंगी आज से कि हमें कौन सी organization पढ़नी है आज हम पढ़ेंगे नाबाड के बारी में नाबाड के सबसे पहले full form क्या है National Bank for Agriculture and Rural Development नाबाड के सापना हुई 12 जुलाई 1982 को मुंबई में headquarter है और गोविंतु राजलू चिंतला ये हाँ ये क्या है इसके chairman है देखो agriculture में लोगों को चिंता बहुत रहती है और ग्रामीड में ग्रामीड रूलर यानि ग्रामीड राके में तो ग्रामीड राकों में तो वैसे भी लोग क्रशी कारेों से जुड़े होते हैं तो उनको बहुत ज़दा चिंता लगी रहती है क्योंकि उनका bank balance भी इतना नहीं हो पाता क्योंकि क्रशी में इतना तरक्य उनको नहीं मिल पारी है तो इस तरीके से इसके chairman आपको याद हो जाएंगे इसका देखो main vision क्या है इसका vision है जो ग्रामीड राके है उनका development करना और mission इनका क्या है कि sustainable और equitable agriculture and rural development तो मतलब किस तरीके से हम ग्रामीड की समरद्धी को बढ़ावा दे सकते हैं कैसे हम उसके लिए एक विकास bank के रोप में कारे करता है ना बार्ड ठीके समझ में आ गई होगी चलिए अब फटाफट से कलके questions को revise करते हैं क्योंकि revision तो बहुत सरूरी है आप लोगों के लिए सबसे बहले question देखे क्या है हमारे पास India and Australia अभी हाली में 2 प्लस 2 वारता हुई है अब बताना है कहां पे हुई है तो New Delhi में हुई है मुरैको के प्राइम मिनेस्टर अभी कौन अपॉइंट होए है तो answer यहां पर क्या हो जाएगा अजीज अखानोंच ठीक है इसके बाद अगला question है US-India Strategy Clean Energy Partnership में represent किसने किया है इंडिया को हरदीप सिंग पूरी ने represent किया है कौन सी entity है जिसने पांचवी World Conference of Speaker of Parliament को organize किया है तो देखो इसमें तीन organization थी पहली थी inter parliamentary union, second थी Australia Parliament, third है United Nations ठीक है इसके बाद देखते हैं आगे इंडिया का largest open air factory है इसको inaugurate council state में किया गया तो answer हो जाएगा यहां पे उत्तरा खंड इसके बाद भुपेंदर पटे लिए भी हाली में गुजराद के नए chief minister बने है World First Aid Day ये कब बनाया जाता है तो ये इस पार 11th of September को मनाएं गया वैसे ये second Saturday of September को celebrate होता है South South Corporation ये कब मनाएंगा ये 12 September को मनाएं गया है इसके बाद गांदी स्मृतियन दर्शन समीती के अभी चेवन कौन अपॉइंट हुए हैं तो गांदी समीती के अगर हम बात करें यहां पे तो भुपेंदर जो हैं वो यहां पे गांदी समीती के सौरी विजय गोयल विजय गोयल यहां पर अपॉइंट हुए हैं इसके बाद एडॉब इंडिया की वाइस प्रेजिडेंट प्रतिवा मोपात्रा बनी है इसके बाद अभी हाली में प्रोफेशनल गॉलफर कौन है जिनको वीजा दिया गया है तो जीव मिलखा सिंग उसके बाद में सिंगल यूएस में टाइटल जीता है डेनियल इमा रिडुकाना ने जीता है और फॉर्मूला जो इटेलियन रेस हुई है डेनियल रिक्यार्डो ने जीती है तो इस तरीके से कुशन कंप्लीट होते हैं कल देखो आप लोगों से कुशन पूछा गया था कि जो नैशनल फार्मेटिकल प्राइसिंग अथ्यॉरिटी है इ परसन कमलेश कुमार पंत सेकंड था इंडिन बैंक के सीओ शांतिलाल जैन तो आप लोगों ने बहुत अच्छा आंसर किया है देखे फॉर्स्ट यहां पे है तनमे मनपातरा का अमित कुमार का कॉमेंट है देखिए सौरब दास घ्यानतरवेदी प्रतिका भसिन आप लोग इंपर्टन सेशन के लिए रेगुलर बने रहें लॉजिक पारिशाला चानल पर एंड ऐसी ही इंपर्टन सेशन में में मिलूंगे आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में थांक यू सो मच फिर वाचिंग इस वीडियो